अल्राइट गाइज, so question आया कि हमारे पड़ोस में एक husband उसकी wife को daily पीटता है रात को और वो लड़की बिचारी इतनी पीटती है कि वो कुछ कह भी नहीं पाती, तो क्या उसके बिहाफ पे मैं complain कर सकता हूँ, कर सकती हूँ या नहीं, यानि कि मैं तो third party हूँ, टेक है, victim वो ह और clause 1 और clause 2 में, of domestic violence act 2005 में, यह क्या कहता है, यह deal करता है informant के बारे में, यानि कि आप भी informant बन सकते हूँ, आप public authorities को, public authorities कोन होती है, जैसे कि मान लोग protection officer हो गए, police station हो गया, जो भी वहाँ officer बैठते हैं, उनको आप दे सकते हो, उसकी ख़वर, अब question आरोगा कि हमें तो क है कि no criminal liability, और civil liability, आपके ओपर कोई liability नहीं आएगी, ठीक है, और exclusion of liability, यानि कि आपको यह नहीं कहेंगे भी तुमने complain क्यों दी, तुम आओ, यह आओ, तुम है कोई दिक्कत में, तुम safe हो, ठीक हो, अब रही दूसरी बाप, अगर मालो, वो लड़की अन पढ़ा है, उसको पता नहीं है, अपने rights, तब पिट रही है, तब तो तुम complain करो, तो फायदा है, अगर मालो, वो पढ़ी लिखी है, पता चली जाता है, देख दापके, अगर वो पढ़ी, फिर तुम complain कर रहे हो, तो मत करो, क्यों, पता क्या होता है, वो सुबह लड़ते हैं, शाम को एक हो कोई हमारा matter है, क्यों गया, ये फलान डिखाना, क्यों गया, वहां जाके, क्या लेना तेरे को ऐसे हैं, तो उरता हुआ तीर, नहीं लेना, कब जब वो पढ़ी लिखी है, वो सब कुछ कर सकती है, तब भी नहीं कर रही है, क्योंकि देखो, सुबह लड़ेंगे, शाम को ए अच्छा प्रोविच रहे, सेक्शन फूर अच्छा बनाया है, कि बही किसी, होता न, बहुत बार, पिटतें विचारें कर नहीं पाते हैं, तो आप कर सकते हैं, ओके, सो, आई होप, इट इस क्लियर, बाई